हेलो दोस्तों, स्वागत है एक बार पुनः आप सभी का हमारे अपने YouTube channel Shiv coaching classes पर। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम class twelve biology NCERT chapter आठ में आज का जो हमारा टॉपिक है दोस्तों वो क्या है, व्यसन क्या होता है दोस्तों। ठीक है, इसको हम औषधि व्यसन भी बोलते हैं कभी कभी। तो व्यसन क्या होता है, इसके कारणों का वर्णन कीजिए। ठीक है दोस्तों, तो आज हम देखेंगे व्यसन होता क्या है तथा इसके कारण देखेंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, जो व्यसन होता है बेसिकली इसको हम एडिक्शन बोलते हैं। ठीक है दोस्तों, व्यसन या एडिक्शन बोलते हैं। देखिए दोस्तों, बेसिकली होता क्या है, शारीरिक तथा मानसिक रूप से, ठीक है दोस्तों, यानी फिजिकली और मेंटली दोनों रूप से नशीली दवाओं एवं नशीले पदार्थों पर निर्भरता व्यसन कहलाता है। ठीक है दोस्तों, क्या कहा हमने कि शारीरिक एवं मानसिक रूप से यानी फिजिकली और मेंटली रूप से नशीली दवाओं का सेवन करना तथा नशीले पदार्थों पर आत्मनिर्भर रहना, यही क्या कहलाता है दोस्तों, व्यसन कहलाता है या एडिक्शन कहलाता है। ठीक है दोस्तों, देखिए दोस्तों, सामाजिक दबाव या उत्सुकतावश नशीले पदार्थों का सेवन करके उत्तेजना तथा रोमांच का अनुभव होता है। देखिए, व्यक्ति नशीली दवाओं को पीने के बाद क्या करता है, बहुत उत्सुकतावश तथा नशीले पदार्थों का सेवन करके उत्तेजना तथा रोमांच का अनुभव करता है अपने आप में। व्यक्ति तीव्र इच्छानुसार के अभाव में लगातार सेवन करता है इसको। ठीक है दोस्तों, तथा एक ऐसा समय आता है जब वह चाह कर भी इसे नहीं छोड़ पाता है। ठीक है दोस्तों, इसी स्थिति को क्या कहते हैं, व्यसन या एडिक्शन कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो व्यसन की आपकी डेफिनेशन मालूम हो गई कि शारीरिक तथा मानसिक रूप से नशीले दवाओं पर ही आश्रित होना या नशीले पदार्थों पर निर्भरता ही क्या कहलाना दोस्तों, व्यसन या एडिक्शन कहलाता है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम व्यसन के प्रमुख कारण देखते हैं। तो देखिए दोस्तों, व्यसन के प्रमुख कारणों में देखिए जो पहला कारण है दोस्तों वो क्या है, उत्सुकता। देखिए दोस्तों, उत्सुकता में क्या होता है, कई सारे संचार माध्यमों के विज्ञापन देखते हैं व्यक्ति। ठीक है दोस्तों, तो विज्ञापन के परिणाम स्वरूप व्यक्ति को नशीले पदार्थों को जानने की उत्सुकता पैदा होती है, जिसके कारण वो क्या करता है, नशीले पदार्थों का सेवन करता है। ठीक है दोस्तों, क्या कहा कि संचार माध्यमों के विज्ञापन में व्यक्ति को क्या होता है, नशीले पदार्थों को जानने की उत्सुकता पैदा करते हैं, जिस कारण से व्यक्ति क्या करते हैं, नशीले पदार्थों का सेवन करते हैं। देखिए दूसरा बेसिकली कारण क्या है दोस्तों, सामाजिक दबाव। अब देखिए दोस्तों, सामाजिक दबाव में क्या होता है कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी समारोह में नशीले दवाओं के सेवन हेतु किसी नए व्यक्ति पर बार-बार दबाव डाला जाता है और इस दबाव के कारण कमजोर व्यक्ति शक्ति वाले व्यक्ति, ठीक है दोस्तों, क्या होता है कि कभी-कभी ऐसा भी होता है कि किसी समारोह वगैरह में नशीली दवाओं के सेवन हेतु किसी नए व्यक्ति पर बार बार दबाव डालते हैं। ठीक है दोस्तों, जिस कारण से इस दबाव के कारण कमजोर इच्छा शक्ति वाले व्यक्ति जो होते हैं वो इन दवाओं का सेवन कर लेते हैं। ठीक है दोस्तों, और आनंद की अनुभूति होने पर वे बार बार इसका सेवन प्रारंभ कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से सामाजिक दबाव के कारण भी व्यक्ति क्या करता है, नशीली पदार्थों का सेवन करता है। ठीक है दोस्तों, तो ये यहाँ पे दूसरा पॉइंट था। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे तीसरा कारण क्या था, क्या है कि निराशाओं एवं चिंता से छुटकारा। ठीक है दोस्तों, तीसरा हमारा पॉइंट क्या है, निराशाओं एवं चिंता से छुटकारा। देखिए इसमें क्या होता है, क्योंकि मादक पदार्थ व्यक्ति को वास्तविक परिस्थिति से दूर कर देते हैं। ठीक है दोस्तों, आदमी मादक पदार्थों या नशीले पदार्थों का सेवन करने के बाद उनका ध्यान नहीं रह जाता सही तरीके से। ठीक है दोस्तों, तो उनका ध्यान कहीं दूर चला जाता है और वह नशे में डूबकर अपने दुख दर्द को कुछ समय के लिए क्या हो जाते हैं, भुला देते हैं। ठीक है दोस्तों, इस तरह वह दुखों के अस्थायी रूप से भुला देने के लिए नशीले पदार्थों का सेवन करने लगता है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार क्या कहा हमने कि मादक पदार्थों के सेवन वास्तविक परिस्थिति से दूर कर देते हैं व्यक्ति को। ठीक है दोस्तों, और वह वह नशे में डूबे हुए व्यक्ति जो है अपने दुख को कुछ समय के लिए भूल जाता है। ठीक है दोस्तों, इस तरह वह दुखों से अस्थायी रूप से भुला देने के लिए नशीले पदार्थों का सेवन करने लगता है। तो ये था तीसरा कारण दोस्तों, मादक पदार्थों का सेवन का या व्यसन का तीसरा कारण था। ठीक है दोस्तों, अब देखिए व्यसन के यहाँ पे जो चौथा कारण है दोस्तों वो क्या है, पारिवारिक इतिहास। ठीक है दोस्तों, तो पारिवारिक इतिहास की यदि बात करें दोस्तों तो अनेक परिवार में बड़े सदस्य खुलेआम नशीले पदार्थों का सेवन करते हैं। ठीक है दोस्तों, परिवार में अक्सर आपने देखा होगा कि जो परिवार के बड़े सदस्य होते हैं वे बाहर खुलेआम नशीले पदार्थों का सेवन करते हैं। ठीक है दोस्तों, जिनकी देखा देखी परिवार के छोटे सदस्य भी नशीले पदार्थों का सेवन करने लगते हैं और उनको देखते देखते जो छोटे छोटे घर के सदस्य होते हैं वो भी उनको देखते देखते नशीले पदार्थों का सेवन करने लगते हैं। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से पारिवारिक इतिहास के कारण भी व्यसन का कारण है। ठीक है दोस्तों, इस प्रकार से ये चौथा कारण था। अब देखिए दोस्तों, ये पांचवा कारण है यहाँ पे, वो क्या है, उत्तेजना एवं अपूर्व आनंद की प्राप्ति। ठीक है दोस्तों, तो उत्तेजना एवं अपूर्व आनंद की प्राप्ति देखिए ये भी पांचवा कारण है। इसमें क्या होता है देखिए दोस्तों कि कुछ मादक द्रव्य जो होते हैं उत्तेजक प्रकृति के होते हैं। ठीक है दोस्तों, कुछ मादक द्रव्य कैसे होते हैं, उत्तेजक प्रकृति के होते हैं, और ये उन युवाओं जो जिन्हें शारीरिक क्षमता की चाह होती है इनके सेवन से अद्भुत आनंद की प्राप्ति होती है। ठीक है दोस्तों, जबकि वास्तव में इन दवाओं के सेवन से शारीरिक एवं मानसिक दुर्बलता आती है। ठीक है दोस्तों, लोगों की ऐसा ऐसी मान्यता है, ठीक है दोस्तों, कि इनको इनको क्या करने से, इनको लेने से क्या होता है कि उत्तेजक प्रकृति होती है और इन इनको लेने से शारीरिक क्षमता की चाह होती है। ठीक है दोस्तों, इससे सेवन से अद्भुत आनंद की प्राप्ति महसूस करते हैं लोग, लेकिन वास्तव में क्या होता है कि दवाओं, जो ये नशीली दवाएं होती है तथा नशीले पदार्थों के सेवन से क्या होता है, अंदर ही अंदर आपकी शारीरिक एवं जो फिजिकल यानी आपकी फिजिकल यानी शारीरिक और आपकी मेंटली जो मानसिक है वो भी उसमें भी क्या होती है, दुर्बलता पैदा होती है। ठीक है दोस्तों, क्या कहा हमने कि आपकी जो फिजिकल है और मेंटली यदि दोनों क्या हो जाती है, इसमें आंतरिक दुर्बलता आने लगती है। ठीक है दोस्तों, तो इस प्रकार से ये व्यसन के पांच कारण है दोस्तों। तो व्यसन के पांच कारण आपको याद रखने हैं, क्योंकि कम से कम आपको पांच कारण याद रखने हैं, क्योंकि पेपर में ये क्वेश्चन पांच नंबर के पूछे जाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो पांच नंबर के क्वेश्चन के हिसाब से आपको तैयार करके चलना है। ठीक है दोस्तों, और ये क्वेश्चन पेपर में आने की पूरी संभावना है। ठीक है दोस्तों, तो इस क्वेश्चन को आप अच्छे से तैयार कीजिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए हमारा अगला क्वेश्चन है आज का देखिए दोस्तों, दूसरा क्वेश्चन है हमारा आज का, सक्रिय एवं अक्रिय प्रतिरक्षा में अंतर बताना। ठीक है दोस्तों, यानी एक्टिव और पैसिव इम्यूनिटी में डिफरेंस बताना। ठीक है दोस्तों, तो देखिए यहाँ पे जो सक्रिय प्रतिरक्षा होती है तो एक साइड तो हमारी क्या है, सक्रिय प्रतिरक्षा या एक्टिव इम्यूनिटी, तथा दूसरी साइड क्या हमारा अक्रिय या पैसिव इम्यूनिटी। ठीक है दोस्तों, तो अक्रिय प्रतिरक्षा और सक्रिय प्रतिरक्षा, देखिए एक साइड है हमारा सक्रिय प्रतिरक्षा और दूसरी साइड है हमारा अक्रिय प्रतिरक्षा। तो देखिए बेसिकली जो सक्रिय प्रतिरक्षा होती है दोस्तों, इसमें शरीर की कोशिकाएं ही संक्रमण के प्रति एंटीबॉडीज उत्पन्न करने लगती हैं। ठीक है दोस्तों, शरीर के अंदर की यानी बॉडी के अंदर की जो कोशिकाएं या सेल्स होती है वो संक्रमण के प्रति एंटीबॉडीज स्वयं उत्पन्न करने लगती है। ठीक है दोस्तों, माने यदि हमारे बॉडी के अंदर क्या है, कोई भी संक्रमण है, तो इनसे बचाव के लिए जो एंटीबॉडीज है वो तो हमारे शरीर की कोशिकाएं स्वयं इसका निर्माण करने लगती है। ठीक है दोस्तों, क्या कहा हमने कि इसमें शरीर की कोशिकाएं ही क्या होती है, संक्रमण के प्रति एंटीबॉडीज उत्पन्न करने लगती है। ठीक है दोस्तों, अब देखिए अक्रिय प्रतिरक्षा या या पैसिव प्रतिरक्षा या पैसिव इम्यूनिटी में क्या होता है कि इसमें अन्य जीवों के शरीर में विकसित एंटीबॉडीज को एंटीजन के प्रभाव को नष्ट करने के लिए अन्य जीवों के शरीर में निवेशित करते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी जो एंटीबॉडीज हैं वो अन्य जीवों के शरीर में बनेंगे। ठीक है दोस्तों, जिनको हम एंटीजन के एंटीजन के संक्रमण को रोकने के लिए, ठीक है दोस्तों, इन एंटीबॉडीज को फिर हम दूसरे शरीर में जो दूस, दूसरे के शरीर में बने हैं उनको अपने शरीर में या दूसरे जीवों के शरीर में क्या करते हैं, निवेशित कराते हैं या प्रवेश कराते हैं। ठीक है दोस्तों, क्या कहा हमने कि इसमें अन्य जीवों के शरीर में विकसित एंटीबॉडीज जो होते हैं तो एंटीबॉडीज को एंटीजन के प्रभाव को नष्ट करने के लिए अन्य जीवों के शरीर में निवेशित कराते हैं। ठीक है दोस्तों, अब देखिए दोस्तों दूसरा डिफरेंस इन दोनों के मध्य क्या है, इसमें एंटीबॉडीज बनने में समय लगता है। ठीक है दोस्तों, यानी इसमें एंटीबॉडीज बनने में काफी समय लगता है, यानी इतनी जल्दी इसमें इसमें एंटीबॉडीज, ठीक है दोस्तों, या प्रतिजैविक का निर्माण नहीं होता, यानी इनमें समय लगता है बनने में। अब देखिए इनमें इसके विपरीत जो हमारा अक्रिय पैसिव इम्यूनिटी है, इसमें क्या होता है, यह तुरंत क्रियाशील होते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी इनके बनने में ज्यादा समय नहीं लगता, यह तुरंत क्रियाशील होते हैं। ठीक है दोस्तों, जैसे ही इनकी जरूरत पड़ी तो ये तुरंत क्या होते हैं, एक्टिव होते हैं, क्रियाशील होते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये तो दूसरा डिफरेंस है। अब देखिए दोस्तों तीसरा डिफरेंस क्या है इनमें, यह हानि रहित होते हैं। ठीक है दोस्तों, यानी इनमें किसी भी प्रकार का हानि नहीं होता। जो हमारी एक्टिव या सक्रिय प्रतिरक्षा है इसमें किसी भी प्रकार की हानि नहीं होती है, यानी ये कैसा होता है, हानि रहित होता है। ठीक है दोस्तों, जबकि इसके विपरीत जो हमारा क्या है, अक्रिय प्रतिरक्षा है, इसमें शरीर के द्वारा बाह्य एंटीबॉडीज के प्रति अनुक्रिया से खतरे की संभावना होती है। ठीक है दोस्तों, इसमें शरीर के द्वारा जो बाह्य एंटीबॉडीज के प्रति अनुक्रिया है उससे खतरे की संभावना कभी-कभी उत्पन्न हो जाती है। ठीक है दोस्तों, चौथा डिफरेंस है हमारा इनके बीच, जो हमारा अक्रिय सक्रिय प्रतिरक्षा या एक्टिव प्रतिरक्षा होती है या एक्टिव इम्यूनिटी, यह चिर स्थायी होती है, अर्थात ये कैसी होती है, यह स्थायी होती है। ठीक है दोस्तों, ये किस प्रकार होती है, यह स्थायी होती है। ठीक है दोस्तों, इसके विपरीत जो हमारा अक्रिय प्रतिरक्षा है दोस्तों, यह पैसिव इम्यूनिटी है, तो पैसिव इम्यूनिटी क्या होती है, यह स्थायी नहीं होती है। ठीक है दोस्तों, यह क्या होती है, यह किसी भी प्रकार से क्या होती है, स्थायी नहीं होती है। तो इस प्रकार से दोस्तों ये था सक्रिय एवं अक्रिय प्रतिरक्षा में अंतर, यानी एक्टिव प्रतिरक्षा, एक्टिव इम्यूनिटी और पैसिव इम्यूनिटी में डिफरेंस। ठीक है दोस्तों, तो उम्मीद करता हूं कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। दोस्तों यदि वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और कमेंट कीजिए, साथ ही साथ दोस्तों के बीच शेयर कीजिए। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।